गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के T G T P G T target twenty कला के आज के इस वीडियो में। तो मित्रों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि आगे का नोटिफिकेशन मिलता रहे। लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। सुबह के दस बज चुके हैं और आपका ये वीडियो आप तक जा रहा है बेहतरीन रिवीजन क्वेश्चनों के साथ, जिसका पहला क्वेश्चन आपका देखिएगा स्क्रीन पे पूछ रहा है। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, परदाज के कार्य में कौन निपुण था? छोटेलाल, शिवदास, उदयराम, नेपालिया। तो इन चारों में से कौन था जो परदाज के कार्य में निपुण था? तो मित्रों पहले नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, छोटेलाल। कौन था? छोटेलाल जो था वो परदाज के कार्य में निपुण था। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, राजस्थानी चित्रकला कैसी थी? अपभ्रंश और राजस्थानी थी, शुद्ध शैली थी, मुगल और राजस्थानी थी या राजस्थानी और पाल थी? तो राजस्थानी चित्रकला इन चारों में से कैसी रही? तो क्वेश्चन नंबर दो का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, शुद्ध शैली। राजस्थानी चित्रकला कैसी थी? शुद्ध शैली थी। अगला क्वेश्चन है, अग्निपुराण में कलाकारों को क्या कहा गया? देवता, भगवान, महर्षि या योगी? तो अग्निपुराण में कलाकारों को क्या कहा गया है? कई लोग शाम के जो आठ बजे मैं वीडियो डालता हूँ उसमें जो है कई लोगों ने कमेंट किया है कि सर मैराथन में कम से कम जो है एक सौ पच्चीस क्वेश्चन कराइए। कई लोगों ने कहा कि सर पचास क्वेश्चन कराइए। तो चूँकि जुलाई का महीना चल रहा है और स्कूल जो है खुल चुके हैं, तो एक टीचर होने के नाते मैं वहाँ भी समय देता हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि संडे के दिन आपको जो है कला के मैराथन के ज़्यादा जो है क्वेश्चन दिए जाएं। कोशिश करूँगा, कंफर्म नहीं कर रहा हूँ लेकिन कोशिश करूँगा, जब मिलेगा तो आपको कंफर्म हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, योगी। अग्नि पुराण में कलाकारों को क्या कहा गया? योगी कहा गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित भारतीय कलाकारों में बिंदुवादी कलाकार कौन है? N S Bendre, K K Hebar, doctor Ram Kanwar या तैयब मेहता। तो इन चारों भारतीय कलाकारों में बिंदुवादी कलाकार किसे कहा जाता है? तो चौथे नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, एन एस बेंद्रे को। किसे कहा जाता है? एन एस बेंद्रे को। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना स्तूप कौन सा है? सांची का स्तूप, पिपरहवा, अमरावती का या सारनाथ का? तो इन चारों में से भारत का सबसे पुराना स्तूप कौन सा है?
तो पांचवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, पिपराहवा का स्तूप। और आप लोग कमेंट करिएगा कि पिपराहवा जो स्तूप है वो किस जिला में है, उस जिला का, का नाम क्या है जहां ये स्तूप है सबसे पुराना। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, गीत गोविंद के रचयिता जयदेव किसके दरबार में रहते थे? गोपाल पाल के, लक्ष्मण सेन के, धर्मपाल के या बित्तपाल के? तो गीत गोविंद के रचयिता जो जयदेव थे वो किसके दरबार में रहते थे? तो छठे नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, लक्ष्मण सेन के। किसके दरबार में रहते थे मित्रों? लक्ष्मण सेन के। अगला क्वेश्चन आपका पूछ रहा है, कंठ किस प्रकार के वस्तु का भाग है? मंदिर, स्तूप, स्तंभ या गुफा? तो कंठ जो है वो किस प्रकार के वस्तु का भाग है या हिस्सा है इन चारों में से? तो सातवें का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, स्तंभ का। किस प्रकार के वस्तु का भाग है? स्तंभ का। ठीक है, आगे क्वेश्चन पूछ रहा है, अशोक स्तंभ पर लिपि लिपि है, यानी अशोक स्तंभ पर लिखी जो लिपि है वो कैसी है? ब्राह्मी है, संस्कृत है, पाली है या देवनागरी है? तो कैसी है अशोक स्तंभ की लिपि? तो आठवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, अशोक स्तंभ पे जो लिपि लिखी गई है वो ब्राह्मी में लिखी गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका पूछ रहा है, जे एम अहिवासी का जन्म हुआ था अट्ठारह सौ सैंतीस ईस्वी में, अट्ठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ सात ईस्वी में या उन्नीस सौ एक ईस्वी में? तो जे एम अहिवासी साहब का जन्म इन चारों में से किस सन में हुआ था? तो नौवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, उन्नीस सौ एक ईस्वी में हुआ था अहिवासी जी का जन्म। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है आपका, रस का प्रमुख स्रोत है सौंदर्य, नाट्य, विचार या आनंद? तो रस का जो प्रमुख स्रोत है इन चारों में से क्या है? तो दसवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, आनंद। रस का जो प्रमुख स्रोत होता है वो क्या होता है? आनंद होता है। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, सडंग किससे संबंधित है? स्थापत्य से, चित्रकला से, वस्त्र से या मूर्तिकला से? तो सडंग किससे संबंधित है मित्रों इन चारों में से? तो ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, चित्रकला से। सडंग किससे संबंधित है? चित्रकला से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, नाट्यशास्त्र में भारत ने नाट्यशास्त्र में भरत, देखिएगा ये भरत है, यहाँ भारत हो गया है, नाट्यशास्त्र में भरत ने कितने भावों का विवेचना किया? बयालीस, छत्तीस, उनचास या पैंतालीस। तो कितने भावों का विवेचना किया नाट्यशास्त्र में भरत ने? तो बारहवें क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, उनचास। कितना? उनचास भावों का विवेचना किया भरत ने नाट्यशास्त्र में। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, आंख मिचौली चित्र क्यों बनाया गया? मनुकू को चित्र सिखाने के लिए, मनुकू द्वारा चित्र छिपाने के लिए, मनुकू से चित्र बनवाने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो जो आंख मिचौली चित्र है वो क्यों बनवाया गया? तो तेरहवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों ए, मनुकू को चित्र सिखाने के लिए जो है आंख मिचौली नामक चित्र को बनवाया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, विकास भट्टाचार्य ने किस वाद में चित्रण कार्य किया है? घनवाद में, अति यथार्थवाद में, अभिव्यंजनवाद में या सौजर्लिज्म में? तो विकास भट्टाचार्य इन चारों में से कौन से वाद में चित्रण का कार्य किए हैं? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, अति यथार्थवाद में। किसमें? अति यथार्थवाद में। अगला क्वेश्चन है, स्तूप के किस भाग में बौद्ध अस्थियां रखी जाती हैं? छत्रावली, अंडभाग, हर्मिका या मेधी। तो स्तूप जो होता है उसके किस भाग में बौद्ध अस्थियां रखी जाती हैं? ठीक है, तो पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी, हर्मिका। किस भाग में? हर्मिका। मित्रों अगर ये टारगेट ट्वेंटी का आपका सीरीज रिवीजन जो हो रहा है अगर पसंद आ रहा हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करिएगा दिल से। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है आपका, बुद्ध योग मुद्रा में कमल पर आसीन किस शैली का उत्कृष्ट चित्र है? पाल शैली का, गुलेर शैली का, अपभ्रंश शैली का या जैन शैली का? तो बुद्ध जो है वो योग मुद्रा में है और कमल पे आसीन है, किस शैली का उत्कृष्ट चित्र है? तो सोलहवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, पाल शैली का। किस शैली का? पाल शैली का। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, अब्दुल रहमान जुगताई का जन्म हुआ था अट्ठारह सौ पचपन में, अट्ठारह सौ संतानवे में, अट्ठारह सौ चौवालीस में या अट्ठारह सौ तिरासी में। तो अब्दुल रहमान जुगताई का जन्म जो है कौन से सन में इन चारों में से हुआ था? तो सत्रहवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, अट्ठारह सौ संतानवे में हुआ था अब्दुल रहमान जुगताई का जन्म। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, स्तंभों को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया है? चार, पाँच, दो या छः। एक बात इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं बता देना चाहता हूं आप लोग को कि फॉर्म जो आप लोगों ने भरा है टीजीटी पीजीटी कला का, ठीक है, टीजीटी पीजीटी जिसका भी आपने फॉर्म भरा है उसका स्टेटस जो है आप लोग चेक कर लीजिए, ठीक है। स्टेटस चेक कर लीजिए कि आप लोग के फॉर्म की सिचुएशन क्या बता रही है, क्योंकि यहीं से चेक करना शुरू हो गया है कि जो भी फॉर्म अगर रिजेक्ट होंगे तो यहीं से होने शुरू होंगे। खैर अभी तक ऐसा कोई केस नहीं आया रिजेक्टेशन का। कई जगह जो है स्टेटस जो है एक्सेप्टेड हो चुके हैं कई लोगों में, और कई लोगों में जो है अंडर प्रोसेस में है तो वो अभी एक्सेप्ट नहीं हुए हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जितने भी हमारे चैनल से जुड़े हैं वो भी अपना फॉर्म का स्टेटस जो है कला का चेक कर लें, और जिनको कोई परेशानी हो रहा हो तो वो मुझे मैसेज करेंगे, मैं उनका एक बार मैं भी देख लूँगा अगर कोई परेशानी हो तो। लेकिन चेक ज़रूर कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि एग्ज़ाम देने से पहले हमको अपने फॉर्म के बारे में पूरा जान लेना है कि सब कुछ क्लियर है, कोई फ़ोटो, कोई आईडी या फ़ोटो या कोई चीज़ की वजह से रिजेक्ट तो नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी दो। स्तंभों को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गोवर्धन किसका चित्र है? नैनसुख का, मोलाराम का, चैतू शाह या मिस्किन का? तो गोवर्धन इन चारों में से किनका चित्र रहा है? तो उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी मोलाराम। किनका है? मोलाराम का चित्र है गोवर्धन। और टारगेट ट्वेंटी के रिवीजन सीरीज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस मित्रों आपसे पूछ रहा है कि किसने छापाकार के रूप में कार्य नहीं किया इनमें से? चित्र प्रसाद, जय झरोटिया, राजा रवि वर्मा, अनुपम सूद। तो इन चारों कलाकारों में से वो कौन सा कलाकार है जिसने छापाकार के रूप में कार्य नहीं किया है? तो बीसवें नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, राजा रवि वर्मा जो है उन्होंने छापाकार के रूप में कार्य नहीं किया। तो मित्रों कैसी लगी आज की हमारी टारगेट ट्वेंटी चित्रकला के रिवीजन सीरीज की आज की ये वीडियो, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और एक बात और जो मैं आपसे कह रहा हूँ बार बार कि अपने फॉर्म का स्टेटस जो है आप लोग चेक कर लें, ठीक है, और चेक करके कमेंट्स भी करें। अगर किसी को प्रॉब्लम हो रही है तो एक दूसरे को हेल्प भी कर सकते हैं। अगर आप मुझे देंगे तो मैं भी जो है उसको चेक करके देख लूँगा एक बार, अगर किसी को दिक्कत हो रही है तब। तो ये काम जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मित्रों आज के लिए दीजिए, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन।